Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक और आज ला रहा हूं मैं आपके लिए कक्षा बारह की समाजशास्त्र की पाठ्यपुस्तक भारतीय समाज। आज इसी क्रम में यहाँ पर अध्याय आपका छठवां है। यहाँ पर हम सांस्कृतिक विविधता की चुनौतियाँ इनके बारे में जानेंगे। तो आज हम यहाँ इसका जो है Part-1 देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, देखते हैं हमें क्या क्या डिस्कस करना है। यहाँ पर बात करें हम आज के चैप्टर की, तो देखिए आज के चैप्टर में मैं डायरेक्ट यहाँ पे विविधता पर आता हूँ। विविधता है क्या? वास्तव में विविधता शब्द जो है ये असमानताओं के बजाय अंतरों पर बल देता है। यानी कि हमें विविधता, जब जब सब हम, हमारे सामने विविधता शब्द आएगा तो हमें असमानताओं को नहीं देखना है, बल्कि उन अंतरों को आइडेंटिफाई करना है जिसकी वजह से विविधता क्रिएट होती है, विविधता तैयार होती है। भारत के बारे में बात करें तो भारत एक महान सांस्कृतिक विविधता वाला राष्ट्र है। तो हमारा तात्पर्य यह होता है कि यहाँ अनेक प्रकार के सामाजिक समूह और समुदाय निवास करते हैं। यानी हमेशा विविधता को आपको असमानताओं के रूप में नहीं देखना है, बल्कि वहां पर उन अंतरों के रूप में देखना है कि भाई यहाँ पर विविधता में मौजूद जो समुदाय हैं उनमें क्या-क्या अंतर है। और ये समुदाय आपके सांस्कृतिक चिन्हों जैसे भाषा, धर्म, पंथ, प्रजाति या जाति द्वारा परिभाषित किए जाते हैं। यानी यहाँ पर हमारे रहने वाले जो भी समुदाय हैं उनके कुछ सांस्कृतिक चिन्ह होते हैं, जैसे सांस्कृतिक चिन्हों में जैसे भाषा आ जाती है, धर्म आ जाता है, किसी पंथ से बिलोंग करते हैं, प्रजाति या जातीयता की भाव होता है, तो इनके द्वारा उन्हें परिभाषित किया जाता है। तो यहाँ पर कई बार ये भी होता है कि कई विविध समुदायों को सामंजस्य में लाने के लिए कई बार क्या होता है, या फिर इनके मध्य कोई प्रतिस्पर्धा या संघर्ष छिड़ जाने की वजह से कई बार एक राष्ट्र के समक्ष कठिनाइयाँ भी उत्पन्न हो जाती हैं। यानी कि विविधता को संजोए रखना एक बहुत बड़ी चुनौती है। कहने का मतलब समझना कि विविधता को संजोए रखना अपने आप में बहुत बड़ी चुनौती है और हमारे भारतीय संविधान निर्माताओं ने इसे बखूबी निभाया है। और उसका परिणाम ये है कि आज आप अपना भारत देख, देख रहे हैं एक राष्ट्र के रूप में। तो ये राष्ट्र के रूप में भारत जो आज बना हुआ है ये विविधताओं का ही परिणाम है। यानी इतनी सारी विविधताओं को जैसे संविधान निर्माताओं ने संजोया है तो ये अब काबिले तारीफ है। यहाँ पर आप देखेंगे कठिनाइयाँ इस तथ्य से भी उत्पन्न होती हैं कि सांस्कृतिक पहचानें बहुत प्रबल होती हैं, वे तीव्र भावावेशों को भड़का सकती हैं और अक्सर बड़ी संख्या में लोगों को एकजुट कर देती हैं। यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि जो समुदाय होते हैं उन सभी की अपनी अपनी एक आइडेंटिटी होती है, एक सांस्कृतिक पहचान होती है। कई बार क्या होता है कि कई लोगों के मन में एक शंका उत्पन्न हो जाती है कि भाई हमारी पहचान को खतरा उत्पन्न ना हो, तो इस वजह से क्या करते हैं वो लोग प्रबल दावा करते हैं कि भाई ये हमारी पहचान है, हम हिंदू हैं, हम मुस्लिम हैं, हम सिख हैं, ईसाई हैं, या आपकी क्या एक धर्म की पहचान आपने बना ली। तो ये क्या है, कभी कभी तीव्र भावावेश आ जाते हैं, यानी कि अपने कहते नहीं धर्म की रक्षा करने के लिए। तो यहाँ पर तीव्र भावावेशों की वजह से क्या होता है कि अक्सर बड़ी संख्या में लोग एकजुट हो जाते हैं। कभी कभी क्या होता है टकराव भी क्रिएट हो जाता है। कभी कभी आपके जो अंतर हैं इनके साथ साथ आर्थिक और सामाजिक असमानताएं भी जुड़ जाती हैं, तो ऐसे में स्थिति और जटिल हो जाती है। यानी कि सांस्कृतिक अंतर तो है ही है, उसके साथ आर्थिक और सामाजिक असमानताएं भी जुड़ जाती हैं, जैसे दलितों के संदर्भ में, दलितों वाला जो एग्जाम्पल है वो बिल्कुल इसी से मैच करता है। और भी यहाँ पर कई चीज़ें हैं। कई बार क्या होता है जब स्थानीय बातों में यहाँ पर उस समय और बिगड़ जाती है, जब नदी के जल को लेकर, रोजगार के अवसर को लेकर, या फिर सरकारी धनराशियों के लिए जो दुर्लभ संसाधनों का बंटवारा है, इनके सवाल वगैरह जब खड़े हो जाते हैं तो भी स्थिति यहाँ पर बिगड़ जाती है। कई सारी चीज़ें हैं।
हम सब लोग कहीं ना कहीं नियमित रूप से अखबार वगैरह पढ़ते हैं, समाचार पत्र वगैरह पढ़ते हैं, टेलीविज़न देखते हैं, तो आपके मन में या हमारे मन में ये यह आता होगा कि यह अवसादकारी भावना उत्पन्न होती होगी कि भारत का कोई भविष्य नहीं है। देखिए, कई बार आप लोगों के मन में, कई बार देखिए बच्चे भी मुझे कमेंट करते हैं, यानी कि कमेंट सेक्शन में आके बच्चे कमेंट करते हैं सर जॉब है नहीं, प्राइवेटाइजेशन हो रहा है, गवर्नमेंट ये कर रही है, या देश में ये चल रहा है, धर्म के आधार पर ये चल रहा है, राजनीति चल रही है, पता नहीं क्या होगा भारत का, भारत कहीं बिखर ना जाए। इस तरह के कमेंट मुझे पढ़ने को मिलते हैं। कुछ कुछ बच्चे जो हैं इस बात को लेकर परेशान भी रहते हैं। ये सब जो एटमॉस्फेयर तैयार हो रहा है, ये वातावरण तैयार हो रहा है, वो वास्तव में समाचार पत्रों में या टेलीविजन में जो आप देख लेते हैं उसे देखकर आपको ये लगता है। यानी आपको कई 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 बार ये लगेगा, आपको अनेक ये लगेगा कि आपको अनेक विघटनकारी ताकतें सक्रिय रूप से अपना काम करते हुए यहाँ पर दिखाई देती हैं, जो हमारे देश की एकता और अखंडता को तार तार करने पर तुली हैं, जैसे सांप्रदायिक दंगे, क्षेत्रीय स्वायत्तता की मांगें, जातिगत लड़ाई झगड़े, यानी ये सब चीज़ें आप देखते हैं, आपको इन सबको देखकर ये लगता है कि कहीं ऐसा ना हो कि हमारा देश वास्तव में टूट ना जाए, यानी हमारी जो अखंडता है, यानी हमारी जो एकता है वो कहीं नष्ट ना हो जाए, आपको ये लगता होगा। लेकिन जब आप इस चीज़ के बारे में इसका पूरा बैकग्राउंड उठाकर देखते हैं, यानी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि उठाकर देखते हैं, तो आपके मन से शंका, ये डर दूर हो जाता है, क्योंकि आपको लगता है ये तो यार कॉमन बात है, ये तो होता ही रहता है, ये कोई नई बात थोड़ी ना है। जब से हमारा देश बना है, जब से हमारे राष्ट्र को एकीकृत करने का यहाँ पर हमारे राष्ट्रवादियों ने जिम्मा उठाया है, तब से ये घटनाएं चल रही हैं। लेकिन क्या हुआ, फिर भी हम एक हुए, आज भी हमारा देश कायम है। तो आपके मन में ये शंका या डर ये दूर हो जाएगा। तो आप यही बात लिखी हुई है। लेकिन यदि आप आधुनिक भारत के इतिहास की किसी पुस्तक या फिर सांप्रदायिकता या क्षेत्रवाद जैसे मुद्दों का विवेचन करने वाली अन्य पुस्तकों को पढ़ेंगे तो आप जान जाएंगे कि ये समस्याएं कोई नई नहीं है, यानी कि ये पुराने समय से चली जा रही हैं। लगभग सभी जो विभाजनकारी समस्याएं हैं ये आपकी स्वतंत्रता प्राप्ति के समय से ही हैं। जैसे भारत पाकिस्तान का विभाजन हुआ, उस समय जो आपकी हिंसा हुई, हिंसा में लाखों लोग मारे गए, उस समय भी आपने देखा। उसके बाद देश में आपने देखा इमरजेंसी के दौरान क्या हालात थे, वो भी आपने देखे। आपके भारत पाक युद्ध हुए या भारत का चाइना के साथ युद्ध हुआ, तब क्या हालात थे, वो भी आपने देखे। स्थानीय स्तर पर जब भाषा को लेकर संघर्ष हुआ था, खास करके दक्षिण भारतीय राज्यों में, वो भी आपने देखा, कई सारे लोग मारे गए थे। तो ये सब चीज़ें हैं, कोई नई बात यहाँ पर नहीं है। लेकिन इन सब के बावजूद क्या है, भारत एक राष्ट्र के रूप में न केवल जीवित रहा है, बल्कि आज पहले से कहीं अधिक सबल राष्ट्र के राज्य के रूप में विद्यमान है। देखिए, पहले की तुलना में आज जो हमारी भारतीयता है वो मजबूती हुई है, कमजोर नहीं हुई है। कहने का मतलब यहाँ पर ये है, यानी आज ये ये लाइन ऐड क्यों की जा रही है, क्योंकि यहाँ पर ये माना जा रहा है पहले की तुलना में आज ज़्यादा से ज़्यादा लोग शिक्षित हुए हैं, साक्षर हुए हैं, लोगों के अंदर बोध आया है कि क्या सही है क्या गलत है, कर पा रहे हैं, अंतर कर पा रहे हैं। चाहे भले ही आप कितना भी मीडिया वाले हाईलाइट करें, कितना भी मीडिया वाले आपके मन में एक भय व्याप्त करें, लेकिन आप लोग अगर वास्तव में पढ़े लिखे व्यक्ति हैं तो आप सच्चाई से आप वाकिफ होते हैं। आप ये भी जानते हैं कि हर व्यक्ति, कोई भी भारतीय सही, अपने अगर अपने दिल पर हाथ रखकर कहेगा तो यही कहेगा कि भारत सबसे महान हमारा देश कौन सा है, भारतीय है। उसके मन में यही आएगा कि भारत से बेहतर कोई देश है ही नहीं। तो यही चीज़ें हैं कि इसकी वजह से आपको लगता है, आपको जो डर है वो कहीं ना कहीं वो दूर हो जाता है।
यहाँ पर आप ये सब चीज़ें हैं कि देश के सच्चे नागरिक के रूप में हमारा यह परम कर्तव्य है कि हम अपने ऐतिहासिक और सामाजिक संदर्भ की परिसीमाओं के भीतर रहते हुए यथासंभव उन समस्याओं का सर्वोत्तम समाधान निकालने की अधिकाधिक चेष्टा करें। यानी कि हम सभी का दायित्व तो ये है, देश से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, देश से रिलेटेड कोई मुद्दा है, उन पर विचार विमर्श चिंतन करें और उनके बारे में उनकी समाधान जो है उन समस्याओं का, उसका निकालने का प्रयास करें। हम सभी का दायित्व है। यानी कोई अगर देश में आप समस्या देख रहे हैं, चाहे जातिगत झगड़े के रूप में देख रहे हो, धार्मिक झगड़े के रूप में देख रहे हैं, तो ऐसा नहीं है आपको आंखें मूंद लेनी है, नहीं, आंखें नहीं मूंदनी है, बल्कि उसका समाधान निकालना है। समाधान क्या है? देखिए, मेरी नज़र में सबसे बड़ा समाधान है शिक्षा। अगर आप एजुकेट हो जाएंगे, अगर आप एजुकेट होने के बाद ज़्यादा से ज़्यादा आप अपने भविष्य के बारे में सोचेंगे, तो यकीन मानिए देश का भविष्य भी सुधर जाएगा। लेकिन जब होता क्या है कि आप अपने धर्म इन सब चीज़ों के बारे में जब जुड़ जाते हैं और लगातार इनके रूप बारे में सोचते हैं, अपने बारे में न सोचकर इनके बारे में सोचते हैं, तो वहीं स्थिति बिगड़ जाती है। तो मेरे नज़रिए से देखिए, सबका अपना अपना नज़रिया है, मेरा मानना यही है कि आप शिक्षा जितना बेटर प्राप्त करेंगे, शिक्षा आपकी जितनी बेटर होगी, आप अपना उतना ज़्यादा विकास कर पाएंगे और अच्छा सोच पाएंगे। यहाँ पर अगली आपकी जो हेडिंग है, ये हेडिंग है सांस्कृतिक समुदाय एवं राष्ट्र राज्य। कि सांस्कृतिक समुदाय जो आपके देश में मौजूद हैं और इसके अलावा जो राष्ट्र राज्य है, इनसे क्या है, इनकी भावनाएं टकराती हैं या फिर ये हमारे लिए एक अवसर भी हैं। यहाँ पर आप ये देखेंगे कि भारत में विविधता के कारण बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी चुनौतियाँ, जैसे आपकी क्षेत्रीयता, क्षेत्रवाद, सांप्रदायिकता और जातीयता की समस्याएं, इनसे चर्चा करने से पहले आपको ये प्रतीत होगा होगा ये कि हम राष्ट्र राज्यों और सांस्कृतिक समुदायों के बीच संबंधों को पहले समझ लें। यानी कि इन सब के बीच में चर्चा करने से पहले हमें ये समझना जरूरी है कि हमारे यहाँ राष्ट्र राज्य हैं या फिर सांस्कृतिक समुदाय, इनके बीच क्या संबंध है। यानी लोगों के लिए जाति, नृजातीय समूह, क्षेत्र या धर्म जैसी जो सांस्कृतिक पहचान है, तो इनका हो, सदस्य होना क्यों जरूरी है, पहले ये बातें हम जान लें। सामुदायिक पहचान का महत्व, यहाँ पर हम जानेंगे कि जो समुदाय की पहचान है उसका महत्व क्या है। यानी आप देखेंगे इस संसार में अपना अस्तित्व सक्रिय बनाए रखने के लिए प्रत्येक मनुष्य को एक स्थायी पहचान की जो है जरूरत होती है। जैसे कि मैं कौन हूँ, क्या मैं दूसरों से अलग हूँ, या फिर मेरी आकांक्षाएं क्या हैं, मुझे क्या-क्या लक्ष्य प्राप्त करना चाहिए, ये सारी एक मन, किसी भी व्यक्ति के मन में कहीं ना कहीं ये प्रश्न उठते हैं। तो हम, हम लोगों के अंदर जो प्रश्न ये उठते हैं उन, उनका जवाब हमें कैसे मिलता है? खास करके ये जवाब मिलता है हमारे समाज से। यानी हमारा जैसे जैसे समाजीकरण होता है तो समाज से हमें इन सब चीज़ों के उत्तर मिलते हैं। यानी हमारा समाजीकरण जिस तरीके से हुआ है या विभिन्न अर्थों में हमें हमारे निकटवर्ती परिवारों, खास करके हमारे समुदाय द्वारा समाज में किस प्रकार रहना सिखाया गया है, इसकी वजह से हम इनमें से अनेक प्रश्नों के उत्तर देने में सक्षम होते हैं। यानी खास करके आपके परिवार है, आपका समुदाय है, आपके जो भी रिलेटेड वगैरह रिलेटिव वगैरह हैं, वो सब बताते हैं कि आपको किस तरह से अंत्यक्रिया कर रही है, किस तरह से आपको जो है आपकी सामुदायिक पहचान अपनी जो है यहाँ पर उसका उपयोग करना है, ये सब चीज़ें हमें यहाँ पर सिखाई जाती हैं।
नहीं, आप देखेंगे समाजीकरण की प्रक्रिया कोई एक दिन की नहीं है, बहुत लंबी प्रक्रिया होती है। यानी बच्चा घर से पैदा होने के बाद से लेकर सबसे पहले उसकी माँ सिखाती है और माँ से लेकर जीवन पर्यंत सीखता ही रहता है समाज में। तो ये एक लंबी प्रक्रिया है। आप संवाद करते हैं, बातचीत, वार्तालाप होता है आपका, कभी-कभी संघर्ष भी होता है। तो ये सब चीज़ें हैं, जैसे आप माता पिता, परिवार, नातेदारी समूह और हमारा समुदाय, यानी इन सबसे हमें ये सब सीखने को मिलता है, ये सब हमें एक्सपीरियंस लेने को मिलता है। और इस एक्सपीरियंस के आधार पर हम ये सारे जो प्रश्न हैं, मैं कौन हूँ, मैं दूसरों से कैसे अलग हूँ, और या फिर हमें मेरी आकांक्षाएं क्या हैं, ये सब सवाल, सारे सवालों के जवाब हमें मिल पाते हैं। हमारा समुदाय हमें भाषा यानी मातृभाषा और सांस्कृतिक मूल्य जो है ये प्रदान करता है, जिनके माध्यम से हम विश्व को समझते हैं। यानी हम जिस समुदाय से बिलोंग करते हैं उससे हमें क्या मिलता है? सबसे पहले हमारी एक तो मातृभाषा मिलती है हमें, और कुछ सांस्कृतिक मूल्य होते हैं जिनमें नैतिक मूल्य भी जुड़े होते हैं, ये हमें यहाँ पर प्राप्त होते हैं, ये हमें समुदाय से मिलते हैं। यानी सामुदायिक पहचान जन्म तथा अपनेपन पर आधारित होती है, न किसी अर्जित योग्यता या उपलब्धि के आधार पर। देखिए ये इंपॉर्टेंट बात है और समझने वाली बात है। तो आपकी सामुदायिक पहचान जो है आपकी वो जन्म और अपनेपन पर आधारित होती है, यानी आपके माता पिता के जरिए, आपके परिवार के जरिए आपकी पहचान बनती है। इसे अर्जित नहीं किया जाता है, यानी ये अर्जित नहीं होती है, बल्कि ये आपको जैसे आप पैदा हो रहे हैं तत्काल आपको ये मिल जाती है। तो यहाँ पर वही बताया गया कि सच तो ये है कि किसी परिवार या समुदाय अथवा देश में जन्म लेने पर हमारा कोई वश नहीं है, यानी आप किसी भी धर्म, जाति, समूह में आप जन्म लें और आपको वही एक समुदाय पहचान मिल जाएगी, इस पर आपका कोई वश नहीं है, ये बात आप भी जानते हैं। यानी इस प्रकार की जो पहचान है वो वास्तव में प्रदत्त कहलाती है। प्रदत्त का मतलब है हमें किसी बाहरी व्यक्ति ने ये दी है और अर्थात ये जन्म से निर्धारित होती हैं और संबंधित व्यक्तियों की पसंद या नापसंद इसमें शामिल नहीं होती है, यानी हमारी पसंद या नापसंद इसमें शामिल नहीं है। यानी मान लीजिए कोई व्यक्ति जो है एक दलित जाति में बिलोंग, दलित जाति में पैदा हुआ, अब बाहर से समाज ने उसे एक, एक पहचान बना दी उसकी कि भाई उसकी सामुदायिक पहचान क्या है, एक दलित जाति से बिलोंग करता है, अब वो चाहे या ना चाहे उसे एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा। तो यहाँ पर आप वही चीज़ें देखेंगे कि सामाजिक जीवन का एक अजीब तथ्य यह है कि लोग उन समुदायों से संबंधित होकर अत्यंत सुरक्षित और संतुष्ट महसूस करते हैं जिनमें उनकी सदस्यता पूरी तरह आकस्मिक होती है। आकस्मिक का मतलब ये है, आपने किसी से कहा नहीं था कि हम इस समुदाय के सदस्य बन जाएं, नहीं, आपने कुछ नहीं कहा था, आपको समुदाय ने बताया है कि आप इस समूह से बिलोंग करते हैं, आप ब्राह्मण हैं, क्षत्रिय हैं, किस समूह से हैं, यह समुदाय ने बताया, आपको नहीं पता था, आप नहीं चाहते थे। लेकिन यही जो भाव होते हैं ये आपके क्या है, अत्यंत सुरक्षित एवं संतुष्ट महसूस करते हैं। यानी आप जब इन भाव से अपने आप को जोड़ लेते हैं, आप कहते हैं कि भाई हमारा समुदाय प्राचीन समय में इस तरह का रहा है, तो आप अपने आप में गौरवान्वित फील करते हैं। तो ये भी आप यहाँ पर देखेंगे, यानी हम अक्सर ऐसे समुदाय के साथ अपनी पहचान मजबूती से स्थापित कर लेते हैं जिसके लिए हमने कोई भी यहाँ पर कह सकते हैं कोई प्रयास नहीं किया, कोई परीक्षा पास नहीं की है, कोई कुशलता या योग्यता प्रदर्शित नहीं की है, केवल हमें ये पहचान इस आधार पर मिल गई है क्योंकि हम उस समूह से बिलोंग करते हैं, उस उस समुदाय के जो है कहीं ना कहीं उसमें जन्म लिया है, इस आधार पर हमें पहचान मिल गई है। हालांकि आप देखेंगे डॉक्टर हो, किस कोई वास्तुकार हो, इनको एग्जाम देने पड़ते हैं, अपनी योग्यता का परिचय देना पड़ता है, जबकि समुदाय का सदस्य होने के लिए आपको अपनी योग्यता का परिचय देने की आवश्यकता नहीं है। जैसे आपने देखा होगा कई बार कहते हैं लोग कि भाई हम क्षत्रिय हैं, अब उन्हें जरूरी नहीं है कि वो लड़कर ही दिखाएं, ये जरूरी नहीं है, समझ रहे हैं आप। तो यही सब चीज़ें हैं। आप देखेंगे खेलकूद में भी एक दल की एक सदस्यता प्राप्त करने के लिए एक निश्चित स्तर तक का कौशल आपको प्रदर्शित करना पड़ता है, लेकिन यहाँ पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, समुदाय में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यानी आप ये देखते हैं कि वास्तव में अधिकांश जो आपकी प्रदत्त पहचानें होती हैं वो इतनी पक्की होती हैं कि उन्हें हिलाया नहीं जा सकता। भले ही हम उन्हें अस्वीकार करने की कोशिश करें तब भी दूसरे लोग शायद उन्हीं चिन्हों से जोड़कर हमारी पहचान करते रहेंगे। यानी इतनी मजबूत है। आप जिस घर में जन्म लेते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ जातीयता से हमें बहुत सारी पहचानें मिलती हैं, आप देखेंगे तो आप उन्हें बदल नहीं सकते, जीवन पर्यंत वही रहती हैं, आप चेंज नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर वही चीज़ें हैं कि संभवतः इस आकस्मिक शर्त रहित अथवा लगभग अनिवारणीय तरीके से संबंधित होने के कारण ही हम अप, अप, अक्सर अपनी सामुदायिक पहचान से भावनात्मक रूप से इतना गहरे जुड़े होते हैं। यानी अनिवारणीय का मतलब क्या है, इसका कोई निवारण नहीं है। यानी हमें पहली बात हमने अपने आप क्रिएट नहीं किया, हमें तो समाज ने दी है, तो इसका कोई निवारण नहीं है। तो कहीं ना कहीं इससे बहुत ज़्यादा भावनात्मक रूप से जुड़ जाते हैं। कई लोग इस पहचान को लेकर अपने आप को गौरव भी फील करवाते हैं कि हाँ भाई ये पहचान हमारी विशिष्ट पहचान है। मान लीजिए कोई अपर कास्ट में बिलोंग करता है तो उसकी अपर कास्ट की जो पहचान है उसकी हो सकता है उसके लिए सुखद अनुभव हो, और वहीं कोई निचली कास्ट में बिलोंग करने वाला व्यक्ति हो, उसने उसके समुदाय ने सदियों से दंश झेला हो, तो उसके लिए वो, वो अनुभव सुखद करने वाला ना हो तो हो सकता है उसे बुरा लगता हो। तो ये दोनों अनुभव हो सकते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि इसलिए लोग अक्सर उस समय भावुक होकर अथवा कभी हिंसापूर्वक भी अपनी प्रतिक्रिया दिखाते हैं जब उन्हें अपनी सामुदायिक पहचान को कोई खतरा दिखाई देता है। खास करके भावनाएं जुड़ी होती हैं इसमें, इस वजह से ये सब चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलती हैं। यहाँ पर आपकी जो प्रदत्त पहचान है या फिर सामुदायिक भावना है, एक दूसरी विशेषता इसकी ये भी होती है कि ये सर्वव्यापी होती है। यानी कि ये प्रदत्त पहचान या सामुदायिक भावना जो है वो हर जगह पाई जाती है। यानी चाहे अमेरिका का समाज हो, हमारे यहाँ का समाज हो, यूरोप का समाज हो, एक समुदाय की भावना है और वहाँ पर जो आपको आइडेंटिटी दी गई है, पहचान दी गई है, वो हर जगह दी जाएगी। हो सकता है उनके समाज में सम, जो पहचान देने का तरीका कुछ अलग हो, हमारे यहाँ कुछ अलग है। जैसे आपने कैथोलिक प्रोटेस्टेंट देख लिया, पहचान है वहाँ पर उनकी, यानी आपने देखा ईसाई धर्म में दो मत है, कैथोलिक प्रोटेस्टेंट है। अमेरिका में भी जो है अलग अलग विचारधाराओं वाले लोग हैं। जैसे अमेरिका में आप देखें कुछ निग्रो लोग हैं, निग्रो मतलब काली चमड़ी वाले हैं, गोरे लोग हैं। तो ऐसे करके आप देख सकते हैं, यानी इन पर आपका बस नहीं है। तो आप यही चीज़ें हैं, प्रत्येक व्यक्ति की एक मातृभूमि भी होती है, एक मातृभाषा होती है, उसका एक परिवार होता है और निष्ठा भी होती है। यानी कि ये जो परिवार, परिवार हर व्यक्ति का होता है, यानी हम जन्म लेते हैं तो परिवार तो होगा ही होगा, ऐसा थोड़ी ना कि बिना परिवार के जन्म हो गया हमारा। तो यहाँ पर हमारी एक मातृभूमि होती है, जिस देश में कहीं तो जन्म लिया होगा आपने, एक मातृभाषा भी होती है, यानी जिस परिवेश में आप, आपका लालन पालन पोषण हुआ है, कोई तो उनकी भाषा होगी। तो आप ऐसे देखेंगे कि ये जो पहचान है वो हर जगह पाई जाएगी, यानी कि हर किसी के जीवन में ये पहचान आपको देखने को मिलेगी।
यहाँ पर एक बार आप फिर यह बस संभव है कि शायद हमें ऐसे लोग भी मिलें <clears throat> जो अपनी पहचान के किसी एक या अन्य पक्ष के विशेष रूप से प्रतिबद्ध ना हो। तो कभी कभी ऐसे लोग मिल जाते हैं, लेकिन हम इस प्रतिबद्धता की संभावना लगभग अधिकांश लोगों में पाई जाती है। कई बार क्या होता है, आपको ऐसे भी लोग मिल जाएं जो अपनी पहचान को लेकर प्रतिबद्ध ना हो। जैसे कई बार लोगों को लगता है, जैसे एक एग्जाम्पल मैं यहाँ पर देता हूँ, कुछ दलित जातियाँ हैं, तो दलित जातियों को अपनी पहचान पर कई कई बार कई जो है गौरव करते हुए कुछ अच्छा खासा यहाँ पर फील नहीं होता है, तो उन्हें लगता है कि भाई हमारे साथ प्रताड़ना हुई है, सदियों से प्रताड़ना हुई है, तो उसे बदलना चाहते हैं वो लोग। तो कहीं ना कहीं ये सब चीज़ें हैं यहाँ पर हमें देखने को मिलेंगी। तो यहाँ पर इसी कारण हमारे समुदायों, चाहे राष्ट्र, भाषा, धर्म, जाति या क्षेत्र विषयक हों, इनके बीच पैदा होने वाले लड़ाई झगड़ों या विवाद को निपटाना बहुत कठिन होता है इस सामुदायिक पहचान की वजह से। यानी विवाद का प्रत्येक पक्ष सामने वाले पक्ष को शत्रु मानते हुए उससे घृणा की दृष्टि से देखता है और उसमें अपने पक्ष के गुणों और विरोधी के पक्ष के दुर्गुणों को जो है बढ़ा चढ़ाकर यहाँ पर कहने की प्रवृत्ति होती है। खास करके आप देखेंगे जब दो राष्ट्रों के मध्य यानी दो देशों के मध्य युद्ध छिड़ जाता है तो क्या होता है, प्रत्येक राष्ट्र के लोग अपनी तरफ से देशभक्ति होते हैं। अब जैसे भारत पाकिस्तान का युद्ध हो तो भारत के लोग जो भारत का समर्थन कर रहे होंगे वो भारत के देशभक्त होंगे, पाकिस्तान का समर्थन करने वाले होंगे वो पाकिस्तान के देशभक्त होंगे। उनकी नज़र में भारत जो है कहीं ना कहीं विरोधी होगा और हमारी नज़र में पाकिस्तान विरोधी होगा। तो यहाँ पर वही चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं, यानी कि कहीं ना कहीं विवाद जब जब होता है तो हमारी जो सामुदायिक पहचान है वो हमारे राष्ट्र के साथ जुड़ जाती है। तो वो चीज़ यहाँ पर हमें देखने को मिलती है। यहाँ पर एक सामाजिक तथ्य है ये कि कोई भी देश या समूह अपने नागरिकों या सदस्यों को असत्य, अन्याय अथवा असमानता के लिए संघर्ष करने को प्रोत्साहित नहीं करता। यानी कि हर देश हमेशा सत्य के लिए, न्याय के लिए और समानता के लिए प्रतिबद्ध होता है, उसके लिए लड़ता भी है। लेकिन फिर भी लोगों की जो पहचान होती है वो राष्ट्रीयता के साथ जुड़ी होती है। जैसा कि हमने दो देशों के मध्य होने वाले युद्ध से समझा, कभी कभी तो दोनों ही पक्ष वास्तव में समान रूप से गलत या सही होते हैं, ये भी हो सकता है। और कभी कभी इतिहास एक पक्ष को आक्रांता और दूसरे को उसका शिकार निर्धारित करता है। कई बार क्या होता है, कई कई देशों को हम इस तरह से महिमा मंडित या वर्णित कर देते हैं कि एक को आक्रांत आक्रांता के रूप में दिखाते हैं। जैसे पाकिस्तान में पाकिस्तान में जो इतिहास की किताबें लिखी गई हैं उनमें बताया गया है कि हमें आज़ादी जो है भारत से मिली है, अंग्रेजों से नहीं पढ़ाया जाता है उन्हें, उन्हें पढ़ाया जाता है कि आपको आज़ादी जो है भारत से संघर्ष करके मिली, यानी इस तरह का गलत इतिहास पढ़ाया जाता है। तो आप ये समझ सकते हैं, तो उसी प्रकार की हमारी मनोवृत्ति तैयार हो जाती है। यानी कि आप देखेंगे कि पहचान संबंधी द्वंद्व या विवाद की स्थिति में परस्पर सम्मत सच्चाई कि किसी भाव को स्थापित करना बहुत कठिन होता है। यानी कि जब इस तरह की बातें लोगों के मन मन में भर दी जाती हैं तो यकीन मानिए उन्हें सच्चाई से अवगत करवाना बहुत मुश्किल होता है। आज अगर आप किसी पाकिस्तानी बच्चे को समझाने की कोशिश करें, व्यक्ति को समझाने की कोशिश करें, वो नहीं समझेगा, उसे लगेगा नहीं ये तो हमारे फेवर में बोल ही नहीं रहा है। यानी आमतौर पर किसी पक्ष को यह स्वीकार करने में कि वह गलत था कई दशक बल्कि कई कई शताब्दियाँ भी लग जाती हैं। यानी अगर कोई व्यक्ति वहाँ पर आप देखेंगे पूरा यहीं पर शिक्षा दीक्षा उसने ली है, जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति पाकिस्तान का है और पाकिस्तान का व्यक्ति उसने पाकिस्तान के इतिहास में भारत के बारे में सब गलत बात नहीं पढ़ी है, तो उसके मन में हमेशा वो जहर भरा रहेगा, कभी भारत के बारे में पॉजिटिव वो बन ही नहीं पाएगा। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग।
यहाँ पर आप देखेंगे कि जब विजेता क्षमा याचना करते हैं, यहाँ पर एक कहानी बताई गई है कि कई बार ये हुआ है कि आज के समय में आप देख रहे हैं कि वर्तमान में जो हमारा परिवेश बदल रहा है, वर्तमान में हमारे जो सामाजिक संबंध जो बदल रहे हैं, तो आज के समय में हम ये देखेंगे कई ऐसे लोग या कई ऐसे राष्ट्र जो कि विजेता रहे हैं कभी समय में, वो अपनी गलती को एहसास कर रहे हैं और क्षमा मांग रहे हैं। यानी यह कोई असामान्य बात नहीं है, युद्ध हारने वाले पक्ष को अपने गलत कार्यों के लिए क्षमा मांगने पर मजबूर होना पड़ता है। लेकिन ऐसा हमें बहुत कम होते दिखाई देता है कि विजेता पक्ष अपनी गलती स्वयं को दोषी माने उस गलती के लिए, ऐसा बहुत कम देखने को मिलता है। तो ऐसे राष्ट्र या समुदाय जो जीतने वाले पक्ष के साथ थे या फिर आज भी प्रभावपूर्ण प्रभुत्वपूर्ण स्थिति में है, यह स्वीकार करने लगे हैं कि अपने अतीत में गंभीर अन्याय के लिए जिम्मेदार रह चुके हैं और अब वे पीड़ित समुदायों से माफी मांग रहे हैं, खास करके ब्रिटेन वाले समुदाय। ये ब्रिटेन आप देखते होंगे जब जब ब्रिटिश प्रधानमंत्री हमारे यहाँ आए तो उन्होंने भी जलियांवाला जो नरसंहार हुआ था उस पर संवेदना संवेदनाएं व्यक्त की थी और क्षमा भी मांगी थी, माफी भी मांगी थी। भारत के साथ जो भी गलत हुआ उसके लिए कई बार ब्रिटेन ने क्षमा मांगी है कि हाँ, भारत में जो हुआ है, अंग्रेजों ने भारत में जिस तरह शासन नीति चलाई है उसकी वजह से भारत को जो नुकसान हुआ है उसकी भरपाई वो कभी नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर वही सब चीज़ें बताई गई हैं कि ऑस्ट्रेलियाई राष्ट्र द्वारा आधिकारिक तौर पर वहाँ के उन मूल निवासियों के वंशजों से जो कि बलात् उपनिवेशीकरण के शिकार हुए थे, तो इनसे जो है लगातार यहाँ पर आप देखेंगे माफ़ी मांगे जाने के मुद्दे पर लंबी बहस होती रही है। यानी यहाँ पर आप देखेंगे तो ऑस्ट्रेलिया था, ऑस्ट्रेलिया में भी जनजातियाँ रहती थी, तो वहाँ पर भी आप देखेंगे यूरोपियन लोग जो हैं औपनिवेशिक रूप से उसे अपना गुलाम बना लिया है और वहाँ पर शासन करने लगे हैं और समय के साथ वहाँ के निवासी बन गए हैं। तो कहीं ना कहीं वहाँ पर रहने वाली जो मूल जनजातियाँ थी उनको उन्होंने बिल्कुल खत्म कर दिया है। तो यहाँ पर वही सब चीज़ें हैं। वर्तमान समय में जैसे जैसे परिदृश्य बदल रहा है तो लोग माफ़ी मांग रहे हैं। यूएसए की बात करें, संयुक्त राज्य अमेरिका में मूल अमेरिकी समुदाय जो उस देश के मूल निवासी थे या फिर युद्ध द्वारा बाहर निकाल दिए गए थे या फिर काले समुदाय जो कि अफ्रीका के दासों के रूप में लाए गए थे, तो इनसे राष्ट्रीय स्तर पर क्षमा याचना के लिए एक लंबी बहस चलती आ रही है। यहाँ पर जापान की बात कर लेते हैं। देखिए, जापान ने तो शुरुआत से ही अपनी सरकारी नीति में ये शामिल कर लिया है कि हम अपने अत्याचारों के लिए माफ़ी मांगेंगे, क्योंकि जापान ने, आपने पता होगा, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जापान ने अभी सारी सीमाएं लांघ दी थी अत्याचारों की, चीन के साथ जबरदस्त अत्याचार नरसंहार किया था जापान ने। तो अब जापान ने अपनी नीति बदल दी है, सरकारी नीति में ये शामिल कर दिया है कि उन अत्याचारों के लिए माफ़ी मांगने की आवश्यकता को बहुत पहले ही माना जा चुका है, जो जापान के द्वारा युद्ध एवं उपनिवेशीकरण के समय पूर्वी एशिया के अनेक क्षेत्रों में एवं देशों, विशेष रूप से कोरिया और चीन के कुछ हिस्सों में किए गए थे। तो जापान इसके लिए लगातार माफ़ी मांग रहा है और इसने अपनी ये सरकारी नीति में शामिल कर लिया है कि हमें माफ़ी मांगनी चाहिए। ऐसी ही बहस आपकी दक्षिण अफ्रीका में भी चल रही है, जहां पर गोरे अल्पसंख्यक सत्ता में रहे हैं और स्थानीय काले बहुसंख्यकों पर अत्याचार हुआ है, तो यहाँ पर भी माफ़ी मांगने की लगातार ये चर्चाएं चल रही हैं। यानी आप देख रहे हैं जिस तरह से बदलता हुआ परिदृश्य है, तो यहाँ पर यह बात कही जा रही है कि आप अपनी अब गलती को एक्सेप्ट करें, आप यहाँ पर गलत हैं तो आप उसे स्वीकार करें।
अगली आपकी जो हेडिंग है ये है समुदाय, राष्ट्र एवं राष्ट्र राज्य। यानी समुदाय क्या है, राष्ट्र क्या है और एक राष्ट्र राज्य ये होता क्या है, ये भी हम जानेंगे। यानी कि अगर सरल शब्दों में, संक्षिप्त शब्दों में हम कहें तो राष्ट्र एक तरह का एक बड़े स्तर का समुदाय होता है और ये कई सारे समुदाय से मिलकर एक बना एक बड़ा समुदाय हो सकता है। यानी कि हम एक तरह से मान सकते हैं ये आपका एक राष्ट्र है और इसके भीतर तमाम समुदाय आपके रहे हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, पारसी, जो भी हैं सब इसमें रह रहे हैं। तो क्या है, एक ये बड़ा समुदाय बन जा रहा है और ये बड़ा समुदाय क्या मिलकर क्या बना है, राष्ट्र बन रहा है। यानी राष्ट्र के सदस्य एक ही राजनीतिक सामूहिकता का हिस्सा बनने की इच्छा रखते हैं। कहने का मतलब क्या है, ये सभी की आस्था किसमें है, संविधान में है, लोकतंत्र में है। सभी सब जितने भी धर्मों के अनुयायी थे उनकी मानना यही था कि हमारे देश में लोकतंत्र कायम होना चाहिए, इस तरह का हमारा देश होना चाहिए, तो हमारा राष्ट्र बन गया इस तरह से। तो आप यही देखेंगे राष्ट्र के सदस्य एक ही राजनीतिक सामूहिकता का हिस्सा बनने की इच्छा रखते हैं। राजनीतिक एकता की यह इच्छा स्वयं को एक राज्य बनाने की आकांक्षा के रूप में अभिव्यक्त होती है। यानी कि इस तरह की जो इच्छा है वास्तव में एक राज्य बनाने की एक आकांक्षा के रूप में अभिव्यक्त होती है। यानी, यानी यहाँ पर एक स्टेट की भावना भी आ जाती है कि किस तरह से एक राज्य बनाया जाए जहाँ पर हमारी जो, जो भी हम चाह रहे हैं, जिस तरह से हम चाह रहे हैं शासन चलाना, वो वहाँ पर चल पाए। तो ये सब चीज़ें हमें यहाँ पर देखने को मिलती हैं। यहाँ पर मैक्स वेबर ने अपनी एक परिभाषा दी है और इनकी परिभाषा के अनुसार राज्य एक ऐसा निकाय होता है जो एक विशेष क्षेत्र में विधि सम्मत एकाधिकार का सफलतापूर्वक दावा करता है। यानी इन्होंने राज्य की परिभाषा दी है। राज्य होता क्या है, एक ऐसा निकाय है जो एक विशेष क्षेत्र में विधि सम्मत एकाधिकार का सफलतापूर्वक दावा करता है। तो ये इन्होंने राज्य की परिभाषा दी है। अब राज्य और राष्ट्र किस तरह से जुड़े हुए हैं वो भी हम देखेंगे। यानी कि यहाँ पर राष्ट्र की अगर हम बात करें, राष्ट्र का वास्तव में वर्णन करना आसान तो है लेकिन परिभाषित करना कठिन है कि राष्ट्र की एक कोई एक प्रॉपर परिभाषा होगी। इस बात को लेकर तमाम समाजशास्त्री या फिर तमाम जो भी हैं कह सकते हैं आपके दर्शन शास्त्री वगैरह, उनमें मतभेद है। उनका मानना यह है कि राष्ट्र की एक कोई एक प्रॉपर प्रॉपर परिभाषा हो ही नहीं सकती है। वर्णन तो कर सकते हैं कि राष्ट्र इस तरह का राष्ट्र है, आपका लोकतांत्रिक राष्ट्र है या फिर अलोकतांत्रिक है, किस तरह का, वो आप वर्णन कर सकते हैं, परिभाषित नहीं कर सकते हैं। यानी कि हम ऐसे अनेक विशिष्ट राष्ट्रों का वर्णन कर सकते हैं जिनकी स्थापना साझे धर्म, भाषा, नृजातीयता, इतिहास या फिर क्षेत्रीय संस्कृति जैसी सांस्कृतिक, ऐतिहासिक और राजनीतिक संस्थाओं के आधार पर की गई है। लेकिन किसी ऐसे पारिभाषिक लक्षणों को निर्धारित करना या फिर उन विशेषताओं का पता लगाना कठिन है जो एक राष्ट्र में होनी चाहिए। लेकिन देखिए, हम ये देखते हैं कि हमारे इर्द गिर्द जो राष्ट्र बने हुए हैं उनमें कई सारे धर्मों ने मिलकर, बहुत सारे भाषा भाषाई लोग हैं, उन सारे लोगों ने मिलकर, कई सारे नृजाति लोगों ने मिलकर उनकी स्थापना की है। लेकिन हम किसी राष्ट्र से अपेक्षा ये नहीं कर सकते हैं उनके अंदर ये गुण हो ही सकते हैं, हम ये अपेक्षा कभी नहीं कर सकते हैं। यानी ऐसे बहुत सारे राष्ट्र ऐसे भी हैं जो अपनी एक साझा या सामान्य भाषा, धर्म, नृजातीयता आदि नहीं है उनके पास। यानी उनके पास अपनी एक, एक साझा भाषा नहीं है या फिर एक सामान्य भाषा नहीं है, एक धर्म नहीं है, नृजातीयता उनके पास नहीं है। दूसरी ओर ऐसे अनेक भाषाएं, धर्म या नृजातीयता हैं जो कई राष्ट्रों में पाई जाती हैं। यानी आपको ऐसे कई सारे धर्म देखने को मिल जाएंगे। जैसे ईसाई की बात करें, ईसाई कई देशों में आपको धर्म देखने को मिल जाएगा। इस्लाम की बात करें, इस्लाम धर्म जो कई राष्ट्रों में देखने को मिल जाएगा। तो ये भी यहाँ पर हो सकता है। यहाँ पर यानी कि यहाँ पर आप समझ लीजिए कि राष्ट्र की एक कोई निर्धारित परिभाषा नहीं है, इसे परिभाषित करना असंभव है। यानी कि हो सकता है एक राष्ट्र जो है साझे धर्म, भाषा, नृजातीय के आधार पर बना हो, साझी संस्कृति के आधार पर बना हो, या फिर ये भी हो सकता है विविधता के आधार पर बना हो। भारत जैसा जो राष्ट्र है वास्तव में विविधता के आधार पर बना है। तो ये सब चीज़ें बताई गई हैं यहाँ पर। यानी तब हम एक राष्ट्र और अन्य प्रकार के समुदायों जैसे नृजातीय समुदाय या फिर धार्मिक समुदाय या फिर क्षेत्रीय आधार पर परिभाषित समुदाय, इनके बीच कैसे भेद कर सकते हैं। यानी कि जब हम राष्ट्र की बात कर रहे हैं और राष्ट्र में रहने वाले तमाम समुदाय हैं, नृजातीय समुदाय हैं, धार्मिक समुदाय या क्षेत्रीय आधार पर जो परिभाषित समुदाय हैं, इनके बीच कैसे भेद करें। यानी कि हो सकता है यहाँ पर हमें भेद करना हो, या फिर आप ये भी देखेंगे कि संकल्पना की दृष्टि से इनमें कोई भेद दिखाई नहीं देता है। अन्य प्रकार का कोई भी समुदाय किसी दिन एक राष्ट्र बन सकता है। ये भी हो सकता है कि कोई एक ही समुदाय हो और एक ही समुदाय मिलकर राष्ट्र बना दिया, जैसे सऊदी अरेबिया हुआ, यूएई हुआ, एक ही समुदाय उसने अपना राष्ट्र बना दिया, ये भी हो सकता है। यानी आप ये नहीं कह सकते कि इसके लिए विविध धर्मों के, विविध जातियों के लोगों की होनी, होने की आवश्यकता है तभी एक राष्ट्र बन पाएगा। कोई एक धर्म, कोई एक, एक, एक समान विचारधारा वाला, वाले जो लोग हैं वो मिलकर भी राष्ट्र बना सकते हैं, ये भी आप देख सकते हैं। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं, ये समझाने की कोशिश हो रही है कि राष्ट्र की एक निर्धारित परिभाषा नहीं है। यहाँ पर बताया गया है कि राष्ट्र का अंतर या भेद दर्शाने वाली सबसे नजदीकी कसौटी क्या है, राज्य है। इन राष्ट्र के साथ साथ एक योजक चिन्ह के रूप में एक शब्द जुड़ा है राज्य। इसका मतलब क्या है, राष्ट्र यहाँ पर एक ऐसे समुदाय होते हैं जिनका अपना एक राज्य होता है। यानी राष्ट्र वास्तव में राष्ट्र है नहीं, वास्तव में राष्ट्र जो है, जो कह सकते हैं एक अमूर्त चीज है, मूर्त नहीं है, अमूर्त व्यक्ति है यहाँ पर, और ये राज्य के साथ जुड़ा होता है। यानी कि जैसे एक राज्य है, राज्य का अपना एक भाव है, जैसे भाव मान लेते हैं, जैसे एक हिंदू, हिंदू कल्चर है पूरे राज्य में, तो उन्होंने अपने राज्य का जो भी नाम हो, उन्होंने अपना क्या है, एक हिंदू संस्कृति के आधार पर क्या है, एक हिंदू राष्ट्र घोषित कर दिया, एक राष्ट्र बन गया ये। तो यहाँ पर वही बताया गया है कि राष्ट्र ऐसे समुदाय होते हैं जिनका अपना एक राज्य होता है, और इसलिए ये दोनों राष्ट्र राज्य शब्द के रूप में योजक चिन्ह के रूप में जुड़े होते हैं। यानी कि अक्सर ये माना जाता है कि राष्ट्र जो है वो अपने आप में कई सारे राज्यों को समाहित किए हुए हैं, कई सारे राज्यों को जोड़कर चले हुए हैं। तो यहाँ पर आप पहले के संदर्भ में भी देखेंगे, यहाँ पर यानी कि पहले यह बात सच नहीं थी कि एक अकेला राज्य केवल एक ही राष्ट्र का प्रतिनिधित्व कर सकता था, यानी कि एक ही राष्ट्र का द्योतक था, या प्रत्येक राष्ट्र का अपना एक राज्य होना जरूरी था। पहले के समय में ये बात सही नहीं थी। यानी पहले के समय में आप देखेंगे कि एक राष्ट्र का एक राज्य नहीं है, कई सारे हैं। खास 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 करके सोवियत संघ ने अपने अस्तित्व काल में स्पष्ट रूप से मान रखा था कि जिन लोगों पर उनका शासन था वे विभिन्न राष्ट्रों के थे, और उसने 100 से भी अधिक आंतरिक राष्ट्रीयताओं को मान्यता दे रखी थी। यानी आप जब यूएसएसआर बना हुआ था तो वहां पर क्या था, कई सारी राष्ट्रीयताओं को मान्यता दी गई थी। तो यहाँ पर आप इस तरह का आप देखेंगे, खास करके इसी तरह से आप देखेंगे जो राष्ट्र राज्य वाले विचार हैं, इसी प्रकार एक राष्ट्र को अस्तित्व प्रदान करने वाले लोग हो सकता है विभिन्न राज्यों के निवासी हों, ये भी हो सकता है जैसे संपूर्ण जमैका वासी हैं तो यहाँ पर जमैका के बाहर रहने वालों की संख्या भी इसमें आ जाती है और जमैका के भीतर रहने वालों की संख्या भी इसमें आ जाती है। तो यहाँ पर ये भी हो सकता है। यहूदियों की बात करें यहाँ पर, यानी कई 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 जगह आप देख सकते हैं दोहरी नागरिकता भी देखने को मिलेगी और दोहरी नागरिकता संबंधी कानून भी है। यानी ये कानून क्या है, किसी राज्य विशेष के नागरिकों को एक ही समय में एक दूसरे राज्य का नागरिक बनाने की इजाजत भी देते हैं। जैसे यहूदी की बात हुई तो यहूदी जाति जो है इसके लोग जो है अमेरिका में एक साथ और इजराइल में भी या फिर संयुक्त राज्य अमेरिका दोनों के नागरिक हो सकते हैं यहूदी जाति वाले लोग जो हैं। यहाँ पर यानी यहाँ पर ये भी देख सकते हैं ये लोग अपनी जो सेवाएं हैं, अपनी सर्विस हैं आर्मी के अधीन, ये इजराइल में भी दे सकते हैं या फिर वहां पर भी दे सकते हैं, यूएसए में भी दे सकते हैं, यानी कि ये सब कर सकते हैं, यानी यानी अपनी नागरिकता खोए बगैर ये भी कर सकते हैं। यहाँ पर हमें ये भी देखने को मिल रहा है। इससे पहले देखिए यहाँ पर कुछ दो टॉपिक दिए हुए हैं, एक आत्मसातकरणवादी और एकीकरणवादी जो विचारधारा है, पहले उसको हम जान लेते हैं, उसके बाद हम आगे टॉपिक पर आएंगे। आत्मसातकरण और ये क्या होता है वो भी हम पहले देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर बताया गया है सामुदायिक पहचानों के डर से राज्यों द्वारा सांस्कृतिक विविधता को मिटाने की कोशिश की जा रही है। यानी जो सामुदायिक पहचान है विविध विविध लोगों से मिलकर बन रही है, उनके डर से राज्य क्या कर रहे हैं कि सांस्कृतिक विविधता को मिटाने का प्रयास कर रहे हैं। ऐतिहासिक तौर पर आप देखेंगे राज्यों ने राष्ट्र निर्माण की जो नीतियां हैं इनके माध्यम से अपनी राजनीतिक वैधता को स्थापित करने के लिए उसे और ज़्यादा बढ़ाने का प्रयत्न किया है और ये लगातार आत्मसातकरण या फिर एकीकरण की नीतियों के जरिए नागरिकों की देशभक्ति, निष्ठा, आज्ञाकारिता प्राप्त करने के प्रयास कर रहे हैं। यानी कि एक दर्शाने की कोशिश कर रहे हैं कि आपको आज्ञाकारी होना चाहिए, निष्ठावान होना चाहिए, अपने राष्ट्र में जो आस्था होनी चाहिए, इस तरह की परिस्थितियां क्रिएट की जा रही हैं। खासतौर पर आप देखेंगे, खासतौर पर सांस्कृतिक विविधता के संदर्भ में आसान ये नहीं था, क्योंकि ऐसी परिस्थितियों में नागरिक अपने देश के साथ अपनत्व रखने के साथ साथ संभवतः अपने नृजातीय, धार्मिक, भाषाई या फिर अन्य किसी प्रकार के समुदाय के साथ भी गहरा तादाद में रखता है, गहरा संबंध रखता है। यानी कि कई बार अगर हम विविधता के संदर्भ में देखें तो विविधता के संदर्भ में लोग क्या है, लोग अपने समुदाय के प्रति भी अपना निष्ठा भाव रखते हैं। अब उनसे ये भी कहा जाता है कि अपने राष्ट्र के प्रति आप निष्ठा रखिए, तो दोनों बातें हैं। अब ये जरूरी नहीं है कि कोई व्यक्ति को आप इस बात पर लांछन लगा दें कि अगर वो अपने धर्म से आस्था रख रहा है तो इस आधार पर आप उसे कहते हैं कि नहीं ये ये तो राष्ट्रभक्त है ही नहीं, आप ये तो बिल्कुल देशद्रोही है, ये भी नहीं कह सकते हैं आप यहाँ पर। नहीं, अधिकांश राज्यों को यहाँ पर यह डर था कि इस अंतर को मान्यता प्रदान करने किए जाने से जो सामाजिक विखंडन है इसकी स्थिति उत्पन्न हो जाएगी और जो समरसतापूर्ण समाज के निर्माण में कहीं ना कहीं रुकावट आएगी। यानी कि यहाँ पर इन्होंने कई सारे राज्यों ने इस तरह का कॉन्सेप्ट दिया कि अगर लोग जो है अपनी अपनी विविधताओं पर, यानी अपनी अपनी जो भी सामुदायिकता का भाव है उस पर अगर मान लीजिए गर्व करते हैं या उस पहचान को लेकर बहुत ज़्यादा कह सकते हैं भावनात्मक रूप से जुड़े हुए हैं और ऊपर से उनसे कहा जाए कि एक राष्ट्र बनाने की या एक राष्ट्रीय पहचान से भी जुड़ जाएं और लोग अक्सर अपनी जो है सामुदायिक पहचान पर अगर बार बार फोकस कर रहे हैं तो इसमें एक एक संकटपूर्ण स्थिति यहाँ क्रिएट हो जाएगी और देश का जो निर्माण है वो यहाँ पर अवरुद्ध हो जाएगा। तो यहाँ पर संक्षेप में आप समझ सकते हैं इस प्रकार की पहचान संबंधी जो राजनीति है राज्य की एकता के लिए खतरा समझी गई। यानी इस तरह की जो वास्तव में पहचान है, यानी लोग अपने धर्म को भी मान रहे हैं और राज्य को भी वरीयता दे रहे हैं, तो कई सारे राज्यों को लगा कि इस तरह की जो पहचान है वो वास्तव में कहीं ऐसा ना हो कि हमारे राज्य के लिए खतरा बन जाए। तो इन्होंने क्या तरीका निकाला, इनमें समायोजन के लिए एक तरीका निकाला है यहाँ पर।
तो बताया गया है, इसमें नीतियां बताई गई, कौन कौन सी नीतियां। इन्होंने पहली नीति बताई है आत्मसातकरण की नीतियां। जिनके अंतर्गत क्या होता है, जिनके अंतर्गत ये होता है कि एक नृजातीय धार्मिक या भाषाई समूहों को की पहचानों को एकदम दबा दिया जाता है और समूहों के बीच पाई जाने वाली सांस्कृतिक विभिन्नताओं को यहाँ पर मिटाने की कोशिश की जाती है। यानी एक पहला तरीका तो ये है राज्य अपनी भावना को या राज्य अपनी पहचान को मजबूत करने का तरीका ये करता है कि अपने राज्य के भीतर रहने वाले नागरिकों की जो भी सम, जो भी सामुदायिक पहचानें होती हैं, नृजातीयता की, धार्मिक या भाषाई आधार पहचान होती है, उनको आत्मसातकरण की तरह तहत मिटाने का प्रयास करता है। इसमें एक नीति और आ जाती है, एकीकरण की नीति आ जाती है। तो आत्मसातकरण का कॉन्सेप्ट है। अब एकीकरण का प्रयास भी होता है। एकीकरण में क्या होता है, एकीकरण की नीतियां केवल एक अकेली राष्ट्रीय पहचान बनाए रखने के लिए प्रतिबद्ध होती हैं। जैसे मान लीजिए किस कोई एक बहुसंख्यक समुदाय है, मान लीजिए बहुसंख्यक समुदाय किसी एक राज्य में निवासी है, तो यहाँ पर कोशिश की जाती है कि यही बहुसंख्यक समुदाय जो है इस राष्ट्रीय पहचान का भी कहीं ना कहीं हकदार बने। तो यहाँ पर वही देखेंगे, यानी कि कई कई बार एकीकरण के नाम पर एक अकेली राष्ट्रीय पहचान बनाए रखनी चाहती हैं, जिसके लिए वे सार्वजनिक और राजनीतिक कार्य क्षेत्रों से नृजातीय, राष्ट्रीय और सांस्कृतिक भिन्नताओं को दूर करने का प्रयत्न करते हैं। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर हमें देखने को मिलेंगी। यानी कि ये सब चीज़ें आप देखेंगे कई बार जो राज्य हैं, राज्यों के मन में जो प्रश्न उठने उठ रहे हैं कि भाई किस तरह से हमारे विविधता वाली भावना है इसको खत्म किया जाए, यानी कई राज्यों के मन में ये उठ रहा है कि विविधता को संपोषित करने से ये होगा कहीं ना कहीं हमारे जो एक राष्ट्र वाला विचार है या राष्ट्रवादी विचार है उसमें खटास पड़ जाएगी। तो इस वजह से कई सारे कई सारे राज्यों ने इस तरह के प्रयास किए हैं कि वो अपने या तो नागरिकों की पहचान दबा दें, केवल राष्ट्र की पहचान सर्वोपरि रखें, या फिर राष्ट्र ऐसा प्रयास करें कि केवल एक ही नृजातीय समूह यहाँ पर रह जाए। तो यहाँ पर कई सारे देखेंगे, यहाँ पर भी बहुत सारी दिक्कतें देखने को मिलती हैं, क्योंकि इस तरह से करने से क्या होता है, जो अल्पसंख्यक समुदाय होते हैं उनके साथ दिक्कत क्रिएट होती है। जैसे यहाँ पर आप देखेंगे, यानी आत्मसातकरणवादी और एकीकरणवादी रणनीतियाँ जो हैं कहीं ना कहीं इनके जरिए आप ये कोशिश की जाती रही है। तो कोशिश से क्या होता है, यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर संपूर्ण शक्ति को ऐसे मंचों में केंद्रित करना जहाँ प्रभावशाली समूह बहुसंख्यक हों और स्थानीय अल्पसंख्यक समूहों की स्वायत्तता को मिटा दिया जाए, इस तरह से इनका नीतियों का प्रयोग होता है। या फिर यह भी होता है कि प्रभावशाली समूह की परंपराएं हैं या उनके एकीकृत कानून हैं, अन्य समूह अन्य समूहों पर थोपना, इस तरह की राजनीति में यहाँ देखने को मिलेगी। केवल प्रभावशाली समूह की भाषा को राष्ट्रीय राजभाषा के रूप में स्वीकार करना, ये भी समस्या यहाँ देखने को मिलती है। तो कहीं ना कहीं इस तरह के जो विचार हैं, इस तरह की जो बातें हैं, वो कहीं ना कहीं एक राष्ट्र के लिए खतरा उत्पन्न करती हैं। भारत के संदर्भ में भी ये मुद्दा उठा था। भारत के संदर्भ में भी ये मुद्दा ये उठा था जब हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाया गया था तो दक्षिण भारतीयों ने खास करके विरोध किया था। उनका मानना ये था कि इस तरह का आप करके, इस तरह का आप जो थोप रहे हैं हमारे ऊपर भारत हिंदी भाषा को, तो ये कहीं ना कहीं आप ये चाह रहे हैं कि हम अपनी मातृभाषा, अपनी जो भी सांस्कृतिक पहचान है उसको खो दें और केवल और केवल हिंदी भाषी बन जाएं। तो इसका एक भारी विरोध। तो हमने यहाँ पर जो आत्मसातकरणवादी और एकीकरणवादी जो नीति थी उसके बारे में ऊपर देख लिया है बॉक्स 6.2 में, और इसमें जो बताया गया वो आपको समझ में आ गया होगा यहाँ पर।
यहाँ पर जाते जाते जो आपका जो पैराग्राफ है वो ये कह रहा है कि समुदाय के किसी विशिष्ट रूप और राज्य के आधुनिक रूप में के बीच कोई संबंध होना आवश्यक नहीं है। यानी कि साफ साफ कहने का मतलब क्या है, कोई विशिष्ट समुदाय का रूप हो या राज्य का कोई आधुनिक रूप हो, इनके मध्य संबंध हो ही हो ये जरूरी नहीं है। खास करके सामुदायिक पहचान बहुत से आधारों जैसे भाषा, धर्म, नृजाति आदि में से कोई एक आधार राष्ट्र को स्वरूप प्रदान कर सकता है या फिर नहीं भी कर सकता है, इस बात की यहाँ पर कोई गारंटी नहीं है। यानी कि जरूरी नहीं है कि कोई एक पहचान ही हो, कोई भाषा हो या धर्म हो तभी राष्ट्र का स्वरूप तैयार हो, ये जरूरी नहीं है। क्योंकि जो सामुदायिक पहचानें हैं ये राष्ट्र निर्माण के आधार के रूप में कार्य कर सकती हैं, इसलिए पहले से विद्यमान राज्य सभी प्रकार की सामुदायिक पहचानों को खतरनाक प्रतिद्वंदी के रूप में देखते हैं। देखिए कई बार क्या होता है, जो जो सामुदायिक पहचान होती हैं वो अपना एक पृथक डिमांड करने लगती हैं। पृथक डिमांड का मतलब क्या है, कई बार आपने सुना होगा कि एक हिंदू राष्ट्र बनाया जाए या मुस्लिम राष्ट्र बनाया जाए, तो इस तरह की जो विचारधाराएं हैं, इस तरह की जो डिमांड है किसी समुदाय के द्वारा जो की जाती हैं, ये वास्तव में जो राज्य की अवधारणा है उस राज्य की अवधारणा अवधारणा के लिए कहीं ना कहीं खतरा बन जाती है। क्योंकि राज्य क्या है, राज्य तो बहुत सारी विविधताओं का संगम है और उस विविधताओं में से अगर आप इस तरह की बातें करेंगे तो वास्तव में वहाँ पर जो मौजूद विविधता है उसको तो बिल्कुल खतरा हो जाएगा, वो तो बिल्कुल नष्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर वही है, इसलिए राज्य आमतौर पर किसी एक समरूप राष्ट्रीय पहचान का पक्ष इसलिए लेते हैं ताकि वे उसका नियंत्रण और प्रबंधन आसानी से कर सकें। तभी बार बार राज्य ये कहते हैं कि एक समरूप पहचान हो, जैसी पहचान हो, और इस बात को लेकर प्रबल रूप से अपने तर्क इसलिए रखते हैं ताकि कोई समूह हावी ना होने पाए। लेकिन सांस्कृतिक विविधता का दमन करना बहुत महंगा पड़ सकता है, क्योंकि इससे क्या होगा, उन अल्पसंख्यक या फिर अधीनस्थ समुदायों का अलगाव हो जाता है जिनकी संस्कृति को गैर राष्ट्रीय मान लिया जाता है। यानी जब राज्य वाली जो भावना है, राज्य ये कहता है कि समरूप एक पहचान होनी चाहिए और इन समरूप पहचानों के नाम पर आप अल्पसंख्यक समुदाय की पहचान या कोई अधीनस्थ या दलित समुदाय, दमित समुदाय है उसकी पहचान को आप विलोपित कर देते हैं, उसको खत्म कर देते हैं, तो क्या होता है, कई बार क्या होता है, यहाँ पर एक अलगाव वाला बात जो कहीं ना कहीं लोगों के अंदर भाव आ जाता है। लोग कहते हैं भाई अब हमारी पहचान ही नहीं है, हमारे समुदाय के विचार तो इन्होंने माने ही नहीं, इन्होंने तो केवल बहुसंख्यक समुदाय के विचारों को थोप दिया हमारे ऊपर। तो इस तरह की विपरीत परिस्थिति भी उत्पन्न हो जाती है। तो ये विपरीत परिस्थिति भारत में किस हद तक रही है वो हम यहाँ पर अगले वाले पैराग्राफ में देखेंगे। यानी बताया गया है कि सांस्कृतिक विविधता एवं भारतीय राष्ट्र राज्य एक विहंगम दृष्टि, ये आपका यहाँ पर टाइटल है। तो यहाँ पर ये बात आप जानते होंगे कि भारतीय राष्ट्र राज्य सामाजिक और सांस्कृतिक दृष्टि से विश्व के सर्वाधिक विविधतापूर्ण देशों में से एक है। सन 2011 की जो जनगणना है उसके अकॉर्डिंग हमारी आबादी एक को एक सौ इक्कीस करोड़ है और पूरी दुनिया में हमारा आबादी के मामले में दूसरा स्थान है। यानी हमारे यहाँ लगभग एक अरब यानी सौ करोड़ से ज़्यादा लोग जो हैं कुल मिलाकर सोलह सौ बत्तीस भिन्न भिन्न भाषाएं और बोलियां बोलते हैं। ऑफिशियली हमारे यहाँ अठारह भाषाएं नहीं हैं बल्कि बाईस ऑफिशियल लैंग्वेज हैं जिनको आधिकारिक रूप से मान्यता दी गई है और हमारी आठवीं सूची में इन्हें स्थान दिया गया है। ये बात आप जानते होंगे।
यहाँ पर अगर हम व्यवहार में अगर हम देखें यहाँ पर, तो हमारे यहाँ धर्म का सवाल यहाँ पर अगर हम देखें तो हमारे यहाँ अस्सी दशमलव पाँच फीसद आबादी हिंदुओं की है, तेरह दशमलव चार फीसद आपकी आबादी मुसलमानों की है। इस यानी आप देखेंगे जो हिंदुओं की आबादी है तो हिंदुओं की आबादी में स्वयं भी क्षेत्रीय रूप से तरह तरह के विश्वास हैं, व्यवहार हैं, और ये जाति या भाषाई रूप दृष्टि से बटे हुए हैं हिंदू हैं, ये बात आप भी जानते हैं। मुसलमानों की इतनी बड़ी आबादी है, इस हिसाब से अगर मुसलमानों की दृष्टि से देश देखें तो इंडोनेशिया पाकिस्तान के बाद तीसरा सबसे बड़ा मुस्लिम देश है भारत, ये बात यहाँ बताई गई है। आपके ईसाई, सिख, ये भी समुदाय आपके यहाँ मौजूद हैं। ये सब जन, जो आपके जनसांख्यिकी आंकड़े हैं वो आपके सामने दिए गए हैं। सामुदायिक पहचानों के साथ राष्ट्र राज्य के संबंधों की दृष्टि से अगर भारत को देखें तो भारत की स्थिति ना तो आत्मसातीकरण जो, जो आत्मसातकरणवादी जो है और ना ही एकीकरणवादी है, यानी भारत ने इन दोनों में से किसी मुद्दे को अपनाया नहीं है। अपने प्रारंभ से ही स्वतंत्र भारतीय राज्य में आत्मसातकरणवादी नीति को नहीं माना गया, क्योंकि यहाँ पर आत्मसातकरणवादी नीति बार बार यही कहती है कि एक पहचान रहे, केवल एक पहचान पूरे राष्ट्र की रहे। भारत ने इस, इसके पक्ष में, भारत के जो निर्माता थे, संविधान निर्माता थे, वो कभी भी इसके पक्ष में नहीं रहे थे। तो यहाँ पर आप देखेंगे उस समय भी जब संविधान निर्माण का कार्य चल रहा था या जब हमारा देश आज़ाद हुआ था, यानी हमारे देश की हाल में ही आधारशिला रखी गई थी जब, तो तब बहुसंख्यक हिंदू समुदाय के कुछ वर्गों ने इसकी मांग भी की थी कि हमारे देश में आत्मसातकरणवादी जो है नीति अपनाई जाए ताकि हमारे देश की एक पहचान हो। क्योंकि उस समय पाकिस्तान ने तो साफ साफ कह दिया हम इस्लामिक राष्ट्र हैं, तो भारत में भी हिंदू बहुसंख्यक समुदाय मान रहे थे। क्या पाकिस्तान ने पृथक रूप में कह दिया कि हम एक इस्लामिक कंट्री हैं तो भारत भी हिंदू राष्ट्र बनना चाहिए, लेकिन नहीं, हमारे यहाँ हिंदू राष्ट्र वाली कल्पना को यहाँ पर खारिज कर दिया गया। और हमारे यहाँ क्या है, आप देखेंगे हमारे यहाँ हमने एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र की यहाँ पर अवधारणा को आगे प्रतिपादित किया है। यानी हालांकि राष्ट्रीय एकीकरण को राज्य की नीति में लगातार महत्वपूर्ण स्थान दिया गया, लेकिन भारत कभी उस रूप में एकीकरणवादी नहीं रहा जैसा कि आपने ऊपर देखा है। यानी कि हमारे यहाँ जो राष्ट्रीय एकीकरण की नीति है ये तो हमारे यहाँ रही है, हमारे यहाँ कल्चर में रही है। एकीकरण का मतलब क्या है, हमने राज्यों को एकीकृत किया, विविध विविध राज्य जो हमारे बने हुए थे, छोटे छोटे राज्य रजवाड़े थे, उन सबको हमने इकट्ठा किया, इकट्ठा करके एक भारत में उन्हें समूहित किया। तो ये सब चीज़ें तो हमारे यहाँ नहीं, एकीकरण की नीति रही है। लेकिन एकीकरण की जो नीति समुदायों के संदर्भ में थी कि खास करके समुदायों की पहचान ही खत्म कर दो, उस तरह की नीति हमारे यहाँ नहीं रही है, उस तरह की नीति हमारे यहाँ नहीं रही है। हमारे यहाँ एकीकरण की नीति रही है, केवल और केवल भूभाग की नीति रही है, किसी समुदाय को खत्म करने की नीति नहीं रही है। ये ध्यान देना। यानी सरदार वल्लभ भाई पटेल ने आपके जो भूभाग, आपके भारतीय जो भी भारतीय भूमि है, उस भारतीय भूमि में जो भी राज्य अपने अपने बटे हुए थे, जो भी जो भी आपके भारतीय राज्य जो बटे हुए थे, छोटे छोटे राज्य जो बने हुए थे, रियासतें बनी हुई थी, उनका एकीकरण किया है। जनता को बांटा नहीं है, जनता के विचारों को, आस्थाओं को खत्म नहीं किया है, बल्कि वो वैसी ही कायम है, आज भी वो वैसी चल रही है। तो यहाँ पर वही है कि संविधान में यह घोषणा की गई कि भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य होगा, पर धर्म, भाषा और अन्य ऐसे कारकों को सार्वजनिक क्षेत्र में पूरी तरह से निष्कासित निष्कासित नहीं किया गया है, ये बात बताई गई है। इन सार्वजनिक क्षेत्र में ये सब चीज़ें आज भी देखने को मिलती हैं।
यानी कि आप देखेंगे कि सच तो यह है कि राज्य द्वारा इन समुदायों को व्यक्त रूप में मान्यता दी गई है हमारे यहाँ भी, यानी हमारे यहाँ जो भी मौजूद विविध समुदाय हैं उन सभी को मान्यता दी गई है। अंतर्राष्ट्रीय मानकों की दृष्टि से मापा जाए तो अल्पसंख्यक धर्मों को अत्यंत प्रबल संवैधानिक सुरक्षा प्रदान की गई है अनुच्छेद 2930 के तहत। आमतौर पर भारत में समस्या यह रही है कि यहाँ कानूनों या सिद्धांतों की तो कोई कमी नहीं रही है, बल्कि उनका पालन या व्यवहार में थोड़ी कसर रही है। ये बात बिल्कुल जायज़ है कि हमारे यहाँ कानून वगैरह इनमें कोई कमी नहीं, कानून सब बने हैं, लेकिन हमारे क्या है व्यवहार में हमने उनका पालन नहीं किया है, बस थोड़ी सी दिक्कत हमें यहाँ पर रही है। देखिए यहाँ पर इसी के साथ मैं Part-1 यहाँ पर एंड कर रहा हूँ, यानी I hope हमारा जो Part-1 है आपको समझ में आया होगा। अब Part-2 आपको जल्दी यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही।